नमस्कार, मैं हूँ रुकसाना आपके सामने में फिर से उपस्तीत हूँ मैं छटमा कक्षा का असाइन्मेंट लेकर इसका टॉपिक है ऐसे ऐसे निनलिखित प्रश्णों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्ण मोहन के पडोसी का नाम क्या था? मोहन के पडोसी का नाम था दीनानाथ मोहन की उम्र कितनी थी? कितने साल का था मोहन? मोहन आट से नौ बर्श का मोहन था मोहन कौन सी कक्षा का विद्यार थी था? आट से नौ साल का है तब मोहन तीसरी कक्षा का विद्यार थी था ठीक है? आठ से नौ साल के बीतर कौन से कक्षा में होते हैं, जैनरली तीसरी कक्षा में मोहन की दवा पर कुल कितने रुपए खर्च हुए थे अब मोहन की दवा तो डॉक्टर भी बताया अपना पैसा, अपनी फीस, दॉक्टर ने भी बताया अपनी फीस, वैद जी ने भी अपनी फीस बताया, ठीक है, दोनों ने अपनी अलग अलग फीस बताया, तो मोहन की दवा पर कितने खर्च हो गया, दोनों को बुलाया गया था उस समय 15, 20 रोबै का value ज्यादा था आज से Master जी ने Mohan के विमारी के बारे में क्या कहा था अब Master जी को तो पता था Mohan ने अपने मम्मी को बुद्धु बनाया Mohan ने अपने पिता जी को बुद्धु बनाया पर Master जी देखते ही समझ गए कि मोहन को कुछ भी नहीं हुआ है वह सिर्फ बहाना कर रहा है क्यों कि मास्टर जी को पता था कि मास्टर जी ने क्या होमवग दिया है तेक है सो मास्टर जी देखते ही समझ गया कि मोहन को क्या विमारी है और वो नाटक कर रहा है मोहन की माने मोहन को तो कौन-कौन से घरेलू दवा पिलाई अब मैं यहां पर एक बात आपको बोलना चाहूंगी कि आपके पास मतलब घर में क्या होता है कि जनरली हम घरेलू चीजे होती है जो घर की किचन में हुआ होता है तो कुछ भी प्रॉब्लम है अगर हुआ सर में दर्ध हुआ पेट में दर्ध हुआ तो हम लोग क्या करते हैं जो घर में जो अवेलवल होता है जो पर चीज हमारी होती है तो वही हम देते हैं बच्चों को ठीक है तो जनरली पेट दर्थ में आप भी अगर अपनी मम्मी सो कहोगे कि पेट में दर्थ हो रहा है मम्मी, तो मम्मी क्या देगी? सबसे पहले मम्मी पठा के पुदीना हरा दे देगी, है न? यह आपने अजमाया होगा, ठीक है? उसके बाद को चूरन आपको दिया जाता है, ठीक चूरन होता है, चूरन में बहुत सारे हर्ब्स मिले होते हैं, तो वो भी पेट दर्थ में काफी आराम देता है, पीपरमेंड भी खिलाया जाता है, जिससे आपको रहत मिलती है पेट में तो यह सब मम्मी ने खिलाया, इसके बावजूद भी आराम नहीं मिला, आराम क्यों मुहन कैसा लड़का था, सबसे पहले तो वो नटखट था, ठीक है, शरारती पूरे महले में शराद करता फिरता था, इस से झगड़ा करना उसको थपर लगाना यह सब घया करता था, तो दीनानाथ को पता था जब Mohan को पेट में दर्ध होनी लगा, तब दीननाथ ने क्या कहा, कि देखो, वा दिन भर तो इधर उधर घुमता फिरता रहता है, कभी इसको थपड लगाता है, कभी जगडा करता है, वो बहुत नटखट है, उसके वज़े से पूरा पडोस गुलजार किया रहता है, गुल जिद जी ने मोहन को रहता है, क्युण जी जैसे उसमें कुछ जड़ी-बूटी होता है, तो आदे आदे घंटे के बाद, गरम पाने के साथ उसको पीने के लिए कहा, वैज जी ने, इससे भी और खाफी हद तक उसको आолоम बिलता है, तो यहां पर वैज जी ने क्या दिया? एक पुडिया जो आदे आदे घंटे के बार उसको गरम पानी के साथ लेना था तो ये था हमारा छट्मी कक्षा का असाइन्मेंट धन्यवाद